Students, welcome to this video. तो आज का हमारा जो वीडियो है वो कक्षा दस के ऑनलाइन लेक्चर सीरीज़ का चौथा वीडियो है। इससे पहले हमने तीन वीडियो अपलोड कर दिए हैं। वो वीडियोस अगर आप देखना चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उन वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। मैं playlist की जो है वो लिंक डाल दूंगा, class 10th science की जो playlist है उसकी लिंक डाल दूंगा, जिसकी मदद से आप सारे वीडियोज़ को एक साथ सीक्वेंस में देख पाएंगे। तो आज की वीडियो को शुरू करने से पहले हम हमने जो पिछली क्लास में जो टॉपिक कवर किए थे उनका एक बार रिवीजन कर लेते हैं, फास्ट ट्रैक में समझ लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा था, ताकि आज के वीडियो में जो हम पढ़ेंगे आसानी से समझ सकें। तो पिछली जो क्लास थी लेक्चर नंबर थ्री, उसमें हमने चार टॉपिक कवर किए थे। सबसे पहले हमने पढ़े अम्ल और क्षार के सामान्य गुण, उसके बाद में अम्ल, क्षार और लवण के उपयोगों के बारे में हमने पढ़ा। फिर मैंने आपको pH scale के बारे में बताया, ये क्या होती है, इसका ढांचा किस तरह का होता है। फिर मैंने पीएच का आपको फॉर्मूला भी समझाया, और फिर दैनिक जीवन में पीएच का क्या महत्व होता है, पाँच पॉइंट थे, वो पाँच पॉइंट मैंने आपको डिटेल में समझाए। तो आज का जो वीडियो है उसमें हम दैनिक जीवन में कुछ ऐसे रसायन हैं जिनका हम डेली बेसिस पर यूज करते हैं और उनके बारे में हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पढ़ेंगे, जैसे कि NaCl हो गया, NaOH हो गया, विरंजक चूर्ण हो गया, सोडियम कार्बोनेट हो गया, इनके बारे में हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो आज के वीडियो में हम तीन लवणों के बारे में या फिर तीन यौगिकों के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम वन बाय वन। तो सबसे पहला जो हमारा यौगिक है वो है NaCl। आप सब इससे भलीभांति परिचित है, जो हम घर में नमक का यूज़ करते हैं उसका फॉर्मूला होता है NaCl। तो इसके बारे में कौन-कौन सी उपयोगी जानकारी है उसके बारे में देखते हैं। यह एक उदासीन लवण होता है। उदासीन लवण से क्या तात्पर्य है, मैंने आपको पिछली वाली क्लासों में समझाया था कि लवण तीन टाइप के होते हैं, एक होता है उदासीन, एक अम्लीय और एक क्षारीय। उदासीन लवण का निर्माण तब होता है जब प्रबल क्षार और प्रबल अम्ल आपस में क्रिया करते हैं। और NaOH का निर्माण हमें पता है किन से होता है, सॉरी NaCl का निर्माण हमें पता है किससे होता है, NaOH plus HCl, जहाँ पे NaOH क्या है, प्रबल क्षार है और HCl प्रबल अम्ल है। इस तरह से वो दोनों रिएक्शन करके उदासीन लवण NaCl का निर्माण करते हैं। अब चूंकि लवण उदासीन है तो इसकी पीएच सात होगी। लास्ट लेक्चर में हमने पीएच के बारे में डिटेल में पढ़ा था। उदासीन विलयनों या फिर लवणों की जो पीएच होती है वो सात होती है। अब इसकी उत्पादन या इसकी प्राप्ति कहाँ से होती है, तो समुद्रों का जल होता है या फिर खारा जो जल होता है उसे हम सुखा दें या वाष्पित कर दें तो पीछे जो अवशेष बचता है वो NaCl होता है।
परंतु वो जो NaCl है वो शुद्ध रूप में नहीं होता, उसमें कुछ अशुद्धियाँ पाई जाती हैं। वो अशुद्धियाँ होती है magnesium chloride and calcium chloride. अब हमें शुद्ध NaCl प्राप्त करना है तो इसके लिए हम इसका शुद्धिकरण करते हैं। कैसे करते हैं शुद्धिकरण वो देखते हैं। जहाँ पे NaCl का उत्पादन किया जाता है, जिस क्षेत्र में जो है वो जल को वाष्पित करके नमक का निर्माण किया जाता है, वहीं पर बड़े-बड़े संयंत्र लगे होते हैं, बड़ी-बड़ी टंकियाँ लगी होती है। जो अशुद्ध NaCl का जलीय विलयन होता है, और जलीय विलयन भी कैसा, संतृप्त जलीय विलयन। संतृप्त क्या होता है? ऐसी अवस्था जिसके बाद में और अधिक विलय मिलाने पर वहाँ पे अवक्षेपण स्टार्ट हो जाए। तो हमें अवक्षेपण की लास्ट स्टेज तक जाना है और उस विलयन को टंकियों में भरना है। टंकी में जो अशुद्ध NaCl उपस्थित होगा उसमें अगर हम HCl भारी मात्रा में डाल दें तो नीचे NaCl शुद्ध रूप में अवक्षेपित हो जाता है। तो इस तरह से वहाँ पर प्रक्रिया की जाती है और अशुद्ध NaCl को शुद्ध NaCl में ट्रांसफ़र किया जाता है। एक बार मैं प्रोसेस आपको वापस से समझाता हूँ। बड़ी-बड़ी टंकियों में अशुद्ध NaCl के संतृप्त विलयन को भरा जाता है, फिर उसमें ऊपर से HCl को डाला जाता है, जिससे शुद्ध NaCl जो है वो नीचे पेंदे में बैठ जाता है। इस तरह से NaCl को शुद्ध किया जाता है। अब हम देखते हैं NaCl यानी कि नमक के सामान्य गुणों के बारे में। श्वेत ठोस पदार्थ होता है, हम सब जानते हैं। यहाँ पे मैं एक इमेज देता हूँ आपको, जिससे हम सब वैसे तो जानते हैं कि नमक कैसा होता है, पर फिर भी मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे इमेज दे रहा हूँ एक। तो श्वेत ठोस पदार्थ होता है और नमक हमें पता है जल में अत्यधिक विलय होता है, जल में घोलने पर घुल जाता है और इसका गलनांक उच्च होता है, मतलब बहुत ही अधिक ताप करने पर यह द्रव अवस्था में परिवर्तित होता है। इसी के संबंध में मैं आप एक वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसे देखिएगा कि जो गलने के बाद जो लवण होता है वो कितना ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि नमक में जो है वो NaCl होता है, यानी कि सोडियम धातु उपस्थित होती है Na। ये बहुत ही क्रियाशील धातु होने के कारण जब इसको गर्म किया जाता है तो ये विस्फोटक का रूप ले लेती है। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखना, मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा। अभी आगे बढ़ते हैं, हम NaCl का उपयोग हम कहाँ कहाँ पे करते हैं वो देखते हैं। उपयोग तो सबसे पहला जो उपयोग है वो हम सब जानते हैं कि खाने के रूप में हम इसका उपयोग करते हैं भोजन बनाने के लिए, ठीक है। एक इसका उपयोग होता है खाद्य परिरक्षण में। परिरक्षण से मतलब होता है कि उसकी सुरक्षा। अनेक प्रकार के ऐसे भोज्य पदार्थ होते हैं जिन्हें जो है वो नमक में रखकर लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है, यानी कि इसका उपयोग एक खाद्य परिरक्षण में हो गया। इसी के साथ अन्य प्रकार के जो यौगिक होते हैं जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, सोडियम कार्बोनेट हो गया, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हो गया, विरंजक चूर्ण हो गया, इनके निर्माण में भी जो है वो NaCl का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह से हमने NaCl की प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा और फिर अपने आ, हमने जो इसका यूज़ भी पढ़ा। इसी के साथ NaCl के बारे में कंप्लीट डिटेल जो है हमने प्राप्त कर ली है। अब हम अपने नेक्स्ट यौगिक की ओर बढ़ेंगे जो कि है NaOH।
इसको रासायनिक नाम है इसका सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, इसका एक और नाम होता है कास्टिक सोडा। कई बार बोर्ड परीक्षाओं में पूछा जाता है कि कास्टिक सोडा का निर्माण कैसे होता है, तो बच्चे अक्सर कंफ्यूज होता हो जाते हैं कि मतलब कास्टिक सोडा होता क्या है। तो NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड को ही हम कास्टिक सोडा कहते हैं। तो इसके निर्माण के लिए मैं यहाँ पे एक वीडियो प्ले कर रहा हूँ। तो यहाँ पे एक वीडियो प्ले होने वाला है जिसको आप ध्यान से देखिएगा, उसी के माध्यम से आप समझ पाएंगे कि NaOH का उत्पादन कैसे होता है। तो NaOH के उत्पादन के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि NaCl का जलीय विलयन को लिया हुआ है, इसमें दो इलेक्ट्रोड जो है वो डुबाए हुए हैं और इसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। तो ऐसा करने पर कैथोड पर जो है वो हाइड्रोजन गैस मुक्त हो रही है और एनोड पर Cl2 gas मुक्त हो रही है। इन गैसों के मुक्त होने के बाद विलयन में जो है वो शेष NaOH बच जाता है। इस प्रकार से औद्योगिक रूप से इसका उत्पादन किया जाता है। अब इसको थ्योरी के रूप में समझें तो मैंने यहाँ पे कैथोड और एनोड जो है वो उल्टा लिया है वीडियो से, तो आप समझ जाइएगा कि NaCl का हमें करवाना है विद्युत अपघटन। एनोड हमेशा बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट होता है और कैथोड हमेशा बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट होता है। तो जब इस NaCl विलयन का जो है वो विद्युत अपघटन किया जाता है तो मैंने वीडियो में अपन ने देखा था कि कैथोड पर हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है और एनोड पर क्लोरीन गैस मुक्त होती है। अगर परीक्षा में हमें लिखना पड़े कि NaCl का औद्योगिक उत्पादन की विधि लिखो तो हमें ये पूरा लिखना पड़ेगा, एनोड पर क्या मुक्त होता है, कैथोड पर क्या मुक्त होता है वगैरह। मेन पॉइंट पर आते हैं कि इसकी रिएक्शन क्या होती है। रिएक्शन इस प्रकार से होती है। NaCl का हमने NaCl के जलीय विलयन का विद्युत अपघटन करवाया, Cl2 और H2 का रिमूवल हो गया, पीछे बचा हमारे पास NaOH। इस विलयन, यहाँ पे जो विलयन था यहाँ पर केवल NaOH बनता है। तो इस तरह से इसका उत्पादन हो जाता है और अलग-अलग कामों के लिए इसका उपयोग करते हैं। अब हम देखेंगे कि NaOH में क्या-क्या गुण उपस्थित होते हैं। तो ठोस जो NaOH होता है वो कुछ इस तरह का दिखाई देता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये श्वेत चिकना पदार्थ होता है, जबकि NaCl क्या होता है, श्वेत ठोस पदार्थ होता है, और NaOH क्या होता है, श्वेत चिकना पदार्थ होता है ठोस अवस्था में, ठीक है। इसका गलनांक पाँच सौ इक्यानवे केल्विन होता है, जो कि किसकी तुलना में कम है, NaCl की तुलना में कम है। NaCl का गलनांक जो है वो एक हज़ार इक्यासी केल्विन होता है, ठीक है। ये भी NaCl की तरह जल में विलय होता है और प्रबल क्षार की तरह एक्ट करता है। NaOH हम जानते हैं कि क्या होता है, प्रबल क्षार होता है। अब हम देखते हैं कि इसका उपयोग हम कहाँ कहाँ पे करते हैं। NaOH का जो पहला उपयोग है वो है साबुन, कपड़ा और कागज़ उद्योग। ये आपको याद आ रहा होगा कि मैंने पिछली वाली जो क्लास थी उसमें मैंने आपको NaOH का उपयोग बताया था। वहाँ पे एक पॉइंट आया था जिसमें मैंने आपको NaOH का उपयोग बताया था और आपको एक ट्रिक याद करने को कहा था, नासा का वस्त्र, जिसकी मदद से आप इसका उपयोग याद कर सकते हैं। Na यानी कि ना, NaOH बनता है ना से, यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग साबुन अपमार्जक, कागज उद्योग और वस्त्र उद्योग में किया जाता है। इस ट्रिक के माध्यम से आप जो है वो इसके तीनों उपयोगों को आसानी से याद रख सकते हैं, ठीक है।
नासा का वस्त्र, इसको अपन को याद रखना है। तो पहला उपयोग हो गया। फिर आता है इसका उपयोग जो है वो धातु कर्म में। धातु कर्म यानी कि जो खनिज वगैरह पृथ्वी से निकाले जाते हैं, उससे जो वास्तविक धातु या शुद्ध धातु का निष्कर्षण होता है, उस प्रक्रम को हम धातु कर्म कहते हैं। तो बॉक्साइट के धातु कर्म में इसका उपयोग किया जाता है। बॉक्साइट जो है वो एल्यूमिनियम का एक खनिज होता है, उसके धातु कर्म में जो है वो एन ए ओ एच का उपयोग करते हैं। फिर आता है वसा और तेल के निर्माण में। इस पॉइंट को याद रखने का सबसे आसान तरीका है, मैंने आपको ऊपर बताया था कि जो एन ए ओ एच होता है वो श्वेत चिकना पदार्थ होता है। तो चिकने से हम समझ सकते हैं कि इसका उपयोग वसा और तेल के निर्माण में कर, करते हैं, क्योंकि ये भी चिकना युक्त पदार्थ होते हैं। अगला जो इसका उपयोग है, द्रव एन ए ओ एच या फिर ठोस एन ए ओ एच का उपयोग प्रयोगशाला में किया जाता है। अक्सर हम जब प्रयोगशाला में काम करते हैं तो कुछ अभिक्रियाएं जो है वो उदासीन माध्यम में होती है, तो अम्लीय माध्यम को उदासीन माध्यम में कन्वर्ट करने के लिए एन ए ओ एच क्षार का उपयोग करते हैं, जबकि कुछ अभिक्रियाएं ऐसी होती है कि केवल क्षारीय माध्यम में संपन्न होती है, तो उनमें भी हम एन ए ओ एच को डालकर क्षारीय माध्यम को उत्पन्न करते हैं। तो इस तरह से हमने इसके उपयोग एन ए ओ एच के देख लिए हैं। अब हम हमारे नेक्स्ट यौगिक पर चलते हैं, जिसका नाम है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या फिर विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण का जो फॉर्मूला होता है वो कुछ इस तरह से होता है, C A O C L two. इसका जो रासायनिक नाम होता है वो होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, और इसे इंग्लिश में जो है वो ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। तो इसका निर्माण कैसे होता है सबसे पहले वो देखते हैं रिएक्शन। तो जैसा कि इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, यानी कि कैल्शियम ऑक्सीजन आ रहा है, तो इससे हम याद रखेंगे कि इसका निर्माण जो है वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से होता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया जब हम क्लोरीन गैस के साथ करवाते हैं, यानी कि सी एल टू के साथ जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया की जाती है, तो उत्पाद के रूप में हमें विरंजक चूर्ण जो है वो प्राप्त होती है और साथ में जो है वो जल का निष्कासन होता है। ठीक है, तो इसका उत्पादन हम देख हमने देख लिया है कि इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया सी एल टू के साथ करवाने पर विरंजक चूर्ण का फॉर्मेशन होता है। अब हम देखेंगे इसके क्या-क्या गुण होते हैं। तो मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं चार तरह के गुण लिखे हैं। यहाँ पे आप एक चित्र देख रहे होंगे विरंजक चूर्ण का, हल्का पीला और सफ़ेद रंग इसका होता है। तो पीला रंग होता है, हल्का पीला होता है वैसे तो, परंतु हम पीला ही मानते हैं इसको। पीला तीक्ष्ण गंध वाला ठोस पदार्थ होता है और ये जो होता है वो ठंडे जल में विलय होता है, जबकि NaCl और NaOH जो हमने पढ़े थे वो ठंडे और गर्म जल दोनों में विलय होते हैं। और इसको वायु में खुला छोड़ने पर Cl2 गैस जो है वो रिमूव हो जाती है, क्योंकि इसका फॉर्मूला क्या होता है C A O C L two. वायु में खुला छोड़ेंगे तो सी एल टू गैस जो है वो निष्कासित हो जाएगी। और सी एल टू गैस एक और तरह से भी निष्कासित होती है, जब विरंजक चूर्ण की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ, मतलब अम्ल के साथ की जाती है तो क्लोरीन गैस का निष्कासन होता है। जैसा कि मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखा है, यहाँ पे विरंजक चूर्ण ली है मैंने और इसमें H two S O four मिलाया है।
तो यहाँ पे H2O plus C L two का निष्कासन होता है। जैसे कि हमने अम्ल प्लस क्षार, लवण प्लस जल वाला पैटर्न यहाँ पे वहाँ पे किया था, उसी तरह से विरंजक चूर्ण प्लस अम्ल, लवण प्लस जल प्लस क्लोरीन, ये पैटर्न हमें याद रखना है। इसी तरह से मैंने यहाँ पे एक और एग्जाम्पल लिया है, एच सी एल के साथ अभिक्रिया करवाई है, पैटर्न सेम है, लवण प्लस जल प्लस क्लोरीन। इसका निर्माण कैसे हुआ? सबसे हमें पहले हमें एच टू और सी एल टू को बाहर निकालना है, तो पीछे जो बचेगा वो लवण बन जाएगा। तो ये किस तरह से सी एल टू गैस निष्कासित होती है, इसका मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ जिसमें जो है वो सी एल टू गैस बुलबुलों के रूप में निष्कासित होती है। तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि परखनली के अंदर जो है वो Acid को भरा हुआ है और ऊपर से हम इसमें जो है वो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यानी कि विरंजक चूर्ण डाल रहे हैं, जिससे परख नली में जो है वो बुलबुले उठना स्टार्ट हो जाते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से बुलबुले उठ रहे हैं इसमें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक मतलब अगले पॉइंट की ओर। अब हम देखेंगे विरंजक चूर्ण का उपयोग हम कहाँ कहाँ पे करते हैं। उपयोग से पहले हम एक पांचवा पॉइंट मैं आपको बताना भूल गया था। इसमें जो है वो निर्गत सी एल टू गैस होती है। यहाँ पे हमने Acid डाला, यहाँ से सी एल टू गैस मुक्त हो गई। इसको हमें वेस्ट नहीं करना, इसका हम उपयोग कर सकते हैं। इसका उपयोग किसमें करेंगे हम? नवजात ऑक्सीजन को बनाने में इसका उपयोग करेंगे। जब सी एल टू गैस को जल में प्रवाहित किया जाता है तो नवजात ऑक्सीजन का निर्माण होता है। ये नवजात ऑक्सीजन किस काम में आती है? क्योंकि हमने हमें सी एल टू का उपयोग करना है तो उपयोग में नवजात ऑक्सीजन बन गई। अब इसका क्या उपयोग है? इसका उपयोग है कि जो रंगीन पदार्थ होते हैं उसकी रिएक्शन जब नवजात ऑक्सीजन के साथ करवाते हैं तो वो रंगहीन पदार्थ में कन्वर्ट हो जाती है। तो बोर्ड में कई बार सवाल पूछा जाता है कि नवजात ऑक्सीजन का क्या काम होता है? रंगीन पदार्थों को रंगहीन पदार्थों में कन्वर्ट करना। अब हम देखेंगे कि विरंजक चूर्ण के क्या-क्या उपयोग होते हैं। उपयोग में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने यहाँ पे बताया है कि इसका उपयोग वस्त्र उद्योग और कागज़ उद्योग में किया जाता है। एक और यौगिक का किया जाता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि जो एन ए ओ एच होता है उसका उपयोग भी वस्त्र उद्योग और कागज़ उद्योग में किया जाता है। उसी के साथ इसका एक और उपयोग है ऑक्सीकारक के रूप में। जैसा कि मैंने आपको ये पॉइंट बताया था, इसमें हमने नवजात ऑक्सीजन को बनाया है। तो किसी भी यौगिक की क्रिया अगर हम ऑक्सीजन के साथ करवाएंगे तो उसे हम ऑक्सीकरण कहते हैं। और ये ऑक्सीजन कहाँ से उत्पन्न हुई है, कैसे उत्पन्न की हमने? सी एल टू से उत्पन्न की। और सी एल टू कहाँ से आई है? विरंजक चूर्ण से। तो विरंजक चूर्ण का कार्य हो गया ऑक्सीकारक के रूप में। आप समझ चुके होंगे इसमें। फिर एक इसका उपयोग होता है रोगाणुनाशक के रूप में, यानी कि जो कीड़े मकोड़े वगैरह होते हैं उनको नष्ट करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही इसका उपयोग पेयजल को शुद्ध करने में किया जाता है। अगर हम याद करें तो मैंने आपको फिटकरी का उपयोग बताया था पेयजल को शुद्ध करने में, और उसका रासायनिक सूत्र जो है वो मैंने आपको याद करने के लिए कहा था K two S O four A L two S O four three dot twenty four H two O.
तो इस तरह से हमने आज के इस वीडियो लेक्चर में तीन रसायनों या यौगिकों के निर्माण की प्रक्रिया, इसके लक्षण या गुण और इसी के साथ हमने इसके उपयोग भी समझे हैं। तो इसी तरह से धीरे धीरे हम आगे की ओर बढ़ेंगे। तो कौन कौन से यौगिकों के बारे में हमने चर्चा की थी? एक हमने सबसे पहले लिया था NaCl यानी कि नमक, उसके बाद में हमने NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, और उसके बाद में हमने जो पढ़ा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यानी कि विरंजक चूर्ण या फिर ब्लीचिंग पाउडर। तो इसी तरह से हम आगे की ओर बढ़ते जाएंगे। तीन इसी तरह के रसायन और हैं, उनको पढ़ने के बाद हम साबुन और अपमार्जक पर बढ़ेंगे। उसी के साथ हमारा ये पहला जो चैप्टर है या सेकेंड यूनिट का जो आ, पहला चैप्टर है या फिर ओवरऑल देखें तो पांचवा जो चैप्टर है दैनिक जीवन में रसायन, वो समाप्त हो जाएगा। तो चैनल से हमेशा के लिए कनेक्ट होने के लिए आप इस वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहे होंगे, उस पर आपको क्लिक करना है और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना है ताकि हर एक वीडियो जो मैं अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। और साथ में मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जो पीछे वाले वीडियोस हैं उन सब की जो लिंक है मैं आ, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, तो वहाँ पे जाके आप वन बाय वन उन वीडियोस को देखें, समझें और अपना रिएक्शन जो है वो कमेंट बॉक्स में दें कि आपको वीडियोस कै, कैसी लग रही हैं और जिससे आगे वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करें। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।